दोस्तों नमश्कार, आदाव सत्सियकाल, नियोज क्लिक के कारिकराम आज की बात के साथ मैं उर्मिलेश, ये कुछ समझ में आने वाली बात नहीं है, कम से कम मुझे तो नहीं समझ में आ रही है, कि आखिर क्या बात है, कि ये G20 में लगे हुए थे, जी ट्वंटी को इतना बड़ा जलसा, बेशुमार खर्च, वो रंगीनिया, वो रोश्नी, वो सजावट, नजाने क्या क्या किया गया है, जो अब तक भारत में कोई भी जो विभिन देशों का बड़ा संबेलन जितने हुए होंगे आजादी के बात से, नहरू दोर से लेकर के और मनमोहन सिंह के दोर में मुझे नहीं लगता कि इतना बड़ा प्रचार, इतनी भव्यता, इतना खर्चा कभी किया गया हो, लेकिन अब क्या हो रहा है, इस जी ट्वंटी में जो उर्जा लगाए हुए थे, जो इसकी पूरी की पूरी ब्रैंडिं कर रहे थे, अचानक उसमें एक शिगुफा नया छोड़ दिया गया, वो क्या भई, इंडिया और भारत का, इंडिया बना भारत, क्या है आज की बात, मेरी बात, आप की बात, हर किसी की बात, देश, दुनिया, गाउं, तेहाद, सत्ता, समाज, संस्कृति, मीडिया और सिय को गया भारत के रास्त्रपती भवन को, रास्त्रपती भवन की तरफ से जो जारी निमंत्रन काड़ गया डिनर का, या लंच का जो भी है, उसमें बाकाइदा भारत के रास्त्रपती हिंदी में लिखा जा सकता था, वो बिलकुल सही है, यही यूज किया जाता है, हम को अच तरह के निमंत्रण अखवारों के दफ्तरों में बड़े पदों पर बैठे लोगों तक भी आते थे तो एक तरफ President of India लिखा होता था और उसके बैक पेज पर जो होता था हिंदी में होता था उस पर भारत के रास्टरपती लिखा रहता था आप रेडियो स्टेशन दूदर्शन के भी आप देखिए कागजात उसमें जब किसी कलाकार को किसी पत्रकार को किसी लेकर को किसी बुद्धिजीवी को जो पारिश्रमिक मिलता है उसमें भी भारत के रास्टरपती या President of India दोनों लिखा रहत है आम तौर पर यह पहुती साधारण एक प्रेक्टिस थी आम प्रेक्टिस थी लेकिन इस बार G20 के मध्य जी ट्वेंटी के एक आयोजन में जो इन्विटेशन कार्ड जारी हुआ और अब तो यह पता चला है कि M.E.A. यानि भारत का जो विदेश मंत्राले है उसकी सामति संस्तुती से हुआ है और वो कार्ड जो है जारी हो गया प्रेसिडेंट आफ भारत की तरफ से तो थोड़ा एक तो अटपटा सा लगता है क्योंकि प्रेसिडेंट आफ इंडिया सुनते सुनते अब इन सभी है विच्वल हो चुके हैं अब भ्यस्त हैं पूरी दुनिया के भारत के लोग भी या अगर हिंदी में भारत का ना है तो भारत के राष्टपती समिधान में भी आई है लेकिन ये जारी किया गया उस सरकारद्वारा उस पार्टी की सरकारद्वारा जो अब तक इंडिया ही इंडिया करती रही है बहले उसका नाम भारती जनता पार्टी ह लेकिन इंडिया शब्द से उसको इतना मोह रहा है कि स्टार्ट अप इंडिया, डिजिटल इंडिया, जीतेगा इंडिया, दोडेगा इंडिया, और नजाने क्या मेकिन इंडिया, नजाने कितने इंडिया के नाम पर जुमले और नारे और स्लोगन मौझूदा सरकार ने या इसके बड़े नेताओं ने रचे हैं लेकिन अब रातों रात ना जाने क्या हुआ दो तीन दिन में या दो तीन सप्ताह में किस ये कहने लगे और इनके कैबिनेट मंतरी जो इंडिया या भारत के नाम पर शपत लिये होंगे और उनों ने मनें इंडिया के मंत्री या भारत के मंत्री के रूप में सपथली होंगे वे काने लगे कि इसमें गुलामी की भू आती है ये गुलामी की लिगेसी है गुलामी का प्रतीक है वो ये भी बताने लगे एक तो बड़े कैबिनेट मंत्री नए नहीं बहुत सिनियर वो कहे कि ये बड़ा खतरनाक शब्द है तो मैं दो ही कारण हो सकता है एक तो विपक्षी लोग बड़े खतरनाक आपके लिए हैं क्योंकि वो जैसे भी हैं अच्छे हैं बुरे हैं खराब हैं जैसे भी हैं लेकिन लड़तों लड़ेंगे तो वही आप से चुनाव में आम आदमी तो नहीं लड़ सकता आम आद मी अपनी पार्टी भी जल्दी नहीं बना सकता आम आदमी या तो आपको सपोर्ट करता है या तो उनको सपोर्ट करता है अब वो एलाइंस बना लिया उन्होंने उसका नाम रख दिया इंडिया उनका अपना नाम है इंडियन नेशनल डेवलोपमेंटल इंक्लूसिव एलाइंस अब इस एलाइंस को संचेप में या उसको शार्ट में इंडिया कहा जाता है जब से इंडिया ये अमल में आया है या सामने आया है तब से बॉकलाट इतनी ज़्यादा है कि उसको घमंडिया कहने लगे लोग अब घमंड तो सत्ता का होता है पावर का होता है जो विपन है जि कभी CBI के, कभी IT के, वो क्या गमंड दिखाएगा, लेकिन वो बार-बार विपक्ष के एलाइन्स कोई गमंडिया करते हैं, तो अब इसी बीच में एक और घटना घट गई, घट ये गई कि गोहाटी में कोई संबेलन था, उसमें RSS Chief Mohn भागवत जी ने कह दिया, कि भाई भा करके पतानी कैसे इंडस से ये जरूर जुड़ा होगा, यानि सिंदु नदी से, कि सिंदु के इस पार भारत के बारे में ये आम तोर पे माना गया, कि ये जो लोग रहते हैं, उनको एक तरह से वो अभिवित कर रहे थे इंडियन के रूप में, तो ये जो शब्द है, इंडस के रूप में, कभी न कभी, सात्मी से लेकर, बलकी सात्मी से कुछ पहले इसका जिक्र मिलता है, अंग्रेजी में जिक्र मिलता है, आप इंग्लिश लिटरिचर में इसे खो़ सकते हैं, इसको ट्रेस कर सकते हैं, और फिर नवई शताब्दी दसी से लेकर के जगह मिलेगा और इंडिया लगभग कहा जाने लगा इंडिया उस समय कहा जाने लगा तो किसने इसका नाम इंडिया रखा कैसे इंडिया के रूप में प्रच्रीत हुआ कोई ये नहीं जानता लेकिन निश्चत रूप से इसमें इंडस रीवर का बड़ा योगदान है सिंध एक बार उनकी जैनती के दिन और एक बार उनके परिनिर्वान दिवस के उसर पर और कई बार समिधान दिवस के दिन भी लेकिन इनको मालूम नहीं है या अगर मालूम है तो जान भूच कर नजरंदाज कर रहे हैं कि ये जो लाइन है इंडिया भारत ये डॉक्टर बियार रमबीट कर ने रचा है इस लाइन को रचने वाले इस पंक्ति को लिखने वाले पंक्ति का एक अंश वो डॉक्टर भी रमबीट कर है भारत शब्द के खिलाफ न तो हम है न तो कोई हो सकता है क्योंकि भारत हम है भारती है हम लोग भारती है हम सब देश की जनता भारती है हम बारे संविधान में भारत हैं लेकिन आप एक ही लिखते ना भारत के राश्टपति या तो लिखते या तो President of India लिखते और अगर आपको President of भारत लिखना है तो फिर Constitution में एक ही शब्द देश का देना पड़ेगा या देना चाहिए और ये आगर काम करना है तो आप Constitution में amendment लाईए और लाईए ही नहीं केवल उसको इंडोर्स कराईए देश के शभी प्रमुक राजियों से और राजियों की विधान सभाव में वो जाना चाहिए two-third majority भी लेनी चाहिए लोग सभाव राजिसभा में मैं समझता हूँ कि ये सबसे बहतर तरीका होगा क्योंकि देश का नाम बदलने के लिए आप सडक बदलते रहे किसी ने ज़्यादा हल्ला मुल्ला नहीं किया आप शहर का नाम बदलते रहे गाओं का नाम बदलते रहे कस्बे का नाम बदलते रहे स्टेडियम का नाम बदलते रहे, पार्क का नाम बदलते रहे, किसी ने ज़्यादा शोर शराबा नहीं किया, कि चलो जी सरकार है, काम नहीं कर रहे हैं, तो नाम ही बदले, क्योंकि काम तो दिखाई नहीं देता, केवल आपका नाम दिखाई देता है हर जगा, लिकिन अगर आप देश का नाम ब कि इस देश का नाम क्या होना चाहिए समिधान सभा ने तो तै कर लिया था आप तो उसको पलट रहे हैं और जब पलट रहे हैं तो निश्चित रूप से उस पलटने के बारे में जो प्रस्ताओ है उस पर देश की मुहर होनी चाहिए तो दोस्तों आज हमारे साथ इसी मुद्धे पर बातचीत करने के लिए देश की जानी मानी पत्रकार पुर्णिमा जोशी मौजूद है पुर्णिमा आपका स्वागत है हमारे कारिक्रम में सबसे पहला मेरा सवाल है कि जो ये प्रेसिडेंट बनाम रास्पती का जो विवाद एक अनोखा विवाद जो आज तक आजाद भारत में कभी तरह तरह के राजितिक डलों की सरकारें थी लेकिन कभी इस तरह की कांट्रोर्सी नहीं खड़ी हुई लेकिन जो खड़ी हो गई है इसको आप किस रूप में पहले देख रही है फिर हम डिटेल में बात करेंगे वाट्स यूर आपजर्वेशन क्या आपका रिएक्शन इस पर है देखे मुझे ये लगता है कि ये सारी जो विवाद है ये बीजेपी जेनरेट करती है और इसमें ओपोजिशन, मीडिया सब लोग शामिल होते हैं और इनका कोई मतलब नहीं होता लेकिन एक इस तरह का इमोशनल इश्यू बना दीजे जो कि जिसका यथार्थ से या जो हमारा भोगा हुआ जो यथार्थ है उससे कोई मतलब नहीं है उसका सरकार से कोई मतलब नहीं है लेकिन एक ऐसा ऐसा विवात खड़ा कर दीजे जो कि अल्टिमेंटली पोलिटिकली जो है राजनातिक तौर पे बीजेपी को मदद करता है भारत और भारतियता वो बीजेपी ज़्यादा रिप्रेजेंट करती है बाकी सब लोग जो है वो लगता है कि भार से आये हुआ है वो अंग्रेज है या वो एलीट है या वो लटियंस गैंग है या वो टुकडे-टुकडे गैंग है तो हम जो है ओरिजिनल इन्हाबिटन यही जो वी एन आर नेशन हुड डिफाइन जो की जो संस्कृती है कि हम लोग ओरिजिनल लोग है भारतिय है और बाकी सब लोग जो है वो किसी तरह से अलग है तो यह जो यह जो एक डिस्कोर्स है यह अल्टिमेटली बीजेपी को मदद करता है और इसका कोई मतलब नहीं है मतलब यह जो आप भारत कह लीजे या इंडिया कह लीजे दोनों ही चीज़ Constitution में है और दोनों ही चीज़ों के उपर जो बातचीत होनी थी वो Constitutional Assembly में होके और वो इशू उस वक सेटल हो गया जबकि भारतीय सम्विदान बन रहा है तो उसको दुबारा दुबारा उसको बढ़ाने में कोई कोई मतलब नहीं है इस बात का लेकिन इसको इसको इसलिए बढ़ाया जाए कि एक तरह तरीके से जो opposition का इंडिया alliance है उसको एक foreign तत्व दिखा दिया जाए और अपने आपको भारतीय दिखा दिया जाए और एक अन्यत एक बिल्कुल ही अनर्थक एक विवादा आप खड़ा कर दीजिए और उसमें मीडिया मदद करता है कि क्या ये आपके हिसाब से जैसाब कह रही हैं कि इंडिया alliance जो opposition parties का बना है ये उसके reaction में या उसको एक तरह से कमजोर करने के लिए उसको उसकी खराब करने के लिए इंडिया नुमा विदेश्टी टाइक शवी अंग्रेजी दान लोगों की शवी ये करने के लिए खड़ा किया गया है ये पुरा विवाद इस्तेमाल करना चाहिए इंडिया नहीं तो क्या ये दोनों का या तो ये मिलन है या क्या आपको क्या लगता है क्या इसे चुनाव में भारती जन्ता पार्टी को आप polarization के इसाब से भी नार्थ इंडिया में कोई फैदा मिलेगा देखिए सभी बाते हैं सभी बाते हैं एक तो बीजेपी ये दिखाती है कि भारती संस्कृती भारतियता का सबसे बड़ा स्वरूप जो हैं वो लोग हैं और बाकी सब लोग जो हैं वो बाहर से आए हुए हैं या वो foreign educated हैं इस तरह का एक बहुत ही जूठा जो प्रचार है वो बीजेपी करती है जबकि अथार्थ तो ये है कि ना तो भारत के स्वतंदिता संग्राम में ना इनके ना constitution बनाने में जबकि RSS ने तो शुरू में constitution को reject ही कर दिया था तो ये उस पदती के लोग हैं जो की भारत का जो अभी तक स्वरूप है उसके अलग एक हिंदू राष्ट का स्वरूप मांगते हैं और शुरू से मांग रहे हैं तो खेर वो बात आप रहने दीजें लेकिन हम एक भारतियता भारतियता संस्कृती का स्वरूप हैं और जो लोग हमको वोट करेंगे वो असल में भारतिये हैं और जो लोग इनको वोट करेंगे वो फिरंगी हैं या बाहर के लोगों को सपोर्ट करते हैं वो एक जूटा किसम का नारेटिव एक है जो कि BJP को कहीं नहीं गहीं थोड़ा बहुत मदद करता है और दूसरा ओपोजिशन का जो अलाइंस है जिसने इंडिया नाम लिया है उसकी brand equity का थोड़ा सा खड़ाप कर दीजी उसको उसको कह तीजे कि हाँ जी ये तो अंग्रेजी दान लोग है और इनका भारत से कोई लेना देना नहीं है इंडिया से लेना देना हो लेकिन भारत से कोई लेना देना नहीं है एक ऐसा एक अजीब विचित्र किसम का और बिलकुल ही अनरगल जो है प्रचार कर दीजी आप ठीक है दूसरा तीसरी बात ये के और सबसे महतुपून बात जो मुझे लगती है के जो असल जो इशूज है लोगों के उन से आप भटका के एक बिलकुल ही जूटा प्रचार कर जाये जिसमें मीडिया भी लग जाये ओपोजेशन भी लग जाये और आपकी पिछ में आके बैटिंग करें यह बीजेपी की piş है यह यह ओपोजेशन की खराब गया है, अगस्त के महीने में बारिश नहीं हुई है, और हमारा जो दाले उगाने वाला एरिया है, वो बिलकुल उससे ऐफेक्टेड है, और चाहे आप सीरियल देख लीजिए, पलसेस देख लीजिए, ओइस देख लीजिए, स्पाइसस देख लीजिए, या डेरी प् कर रही है, और लोगों की इंकम्स कम हो रही है, ये असल मुद्धे है, जिसके बारे में आप बात न करें, और इंडिया और भारत के बारे में बात करें, तो BGP को सूट करता है ये, ये narrative, और इसी लिए इसको मीडिया भी बढ़ावा देता है, और opposition भी इसी में जम्प करक जिनका ना तो आम लोगों की जिंदिगी से ना गवर्नेंस से ना पॉलिसी से कोई मतलब है और एक बिलकुल ही मतलब बिलकुल अनर्गल है यह मेरे हिसाथ से इस पेशल जो सेशन हो रहा है पार्लमेंट अफ इंडिया का क्या आपको लगता है कि उस सेशन में बहुत सारे बहुत सारी अटकलें लगाई जा रही है कि इसमें ये आएगा वो ये आएगा वो आएगा क्योंकि सरकार ने आज तक उसका एजिंडा ही नहीं बताया ये पहली बार मैं इतने सालों से मैंने भी पार्लमेंट कवर किया है इ मकसद बताए बगएर कोई सेशन कॉल नहीं किया जाता रहा है तो आपको क्या लगता है कि ये संविधान में संशोधन की इस मुद्दे पर क्या कोशिश कर सकते हैं एक को ये प्रशन है और दूसरा कि क्या इस पेशल जो सेशन है उसमें अन्य मुद्दों की जो चर्चा हो र आया था 2010 में पारिट हुआ तो जो लोकसदा में किया उसको पारिट कराने की कोशिश की जाएगी और तीसरा की जो एक वन नेशन वन इलेक्शन ये तीन एक तीसरी बात ये बताई जा रही है तो क्या इन तीन मुद्दों में आपको लगता है कि कोई मुद्दा ऐसा है जि देखें, वो तो चीज या तो प्रदान मंतरी को पता है, या फिर गरह मंतरी को पता है, उसमें वाकई किसी को जानकारी है, ना तो opposition को कोई जानकारी है, ना इनके cabinet को भी कोई जानकारी है, वो मुझे पता नहीं, यह जो एक रहसे मैं तरीके से यह लोग operate करते हैं, उसका एक नतीजा है जिसमें आप देख लीजिए न पॉलिसी मेजर्स जो हैं वो डी मॉनिटाइजेशन से जो शुरू हुए किसी को कुछ पता ही नहीं रहता है इस सरकार में तो एक ये अंटी डिमोक्राटिक लोग का तरीका तो है काम करने का तो किसी को पता नहीं है कि किस लिए पार्लिमेंट का सेशन बुलाया गया है स्पेशल सेशन बुलाया गया है दूसरी बात ये कि मुझे लगता है कि ये बिलकुल इस वक्त जो मेरी हंच है और जितना मेरे पास information है मुझे लगता है कि ये एक special session है जो की नई parliament building में गनेश चतुर्थी के आसपास आप shift कीजिए एक positive discourse जो सरकार बनाना जा रही है जिसमें एक 2047 में हमारा develop fixit देश हो जाएगा और अमरित काल में हम ये कर लेंगे और G20 में हम लोग जो अपनी achievement दिखाएंगे जो इतना बड़ा दिली में जमावड़ा हो रहा है उसमें एक भारत को showcase किया जाए भारत विश्व गरू है प्रधान मंत्री सबसे बड़े नेता है ये सारी जो चीज़े हैं इसको showcase करने के लिए special session उपलाया गया है उसमें जो साथ-साथ ये और बाते हो रहे हैं उसमें देखिए one nation one election का तो अभी कोई नाम और निशान लेंगी एक इन लोगों ने वो भी इसी तरह का शगूफा है जो कि भारत और इंडिया है है ना उसमें वो होने गाने वाला अभी है ने क्योंकि आपकी सारी state assemblies को उसको pass करना पड़ेगा ऐसे तो आप करने ही सकते हैं अगर आपने एक साथ चलिए election करवा भी दिया मान लीजिए वैसे तो वो होना ही बहुत मुश्किल है लेकिन अगर उसके अगले ही साल कोई assembly गिर जाती है तो आप क्या कीजेगा फिर उसमें प्रेजिडेंट रूल आप तो ये एक ऐसा idea है जिसका होना बहुत मुश्किल है तो वो एक और शगूफा है जो चुड़ा दिया गया है दूसरी बात uniform civil code उसका अभी क्या discussion हुआ है उसका law का क्या कहा है वो क्या draft है उसमें किस से suggestion लिया गया वो अभी तब कुछ तैयारी की गई है मुझे नहीं लगता हाला कि ये लोग बगहर तैयारी के भी लाज सकते ह है उसमें कुछ कहने की स्कति में मैं हूँ नहीं लेकिन मुझे नहीं लगता कि uniform civil code या one nation one election या women's reservation ये लोग अभी महिला आरक्षण की बात मुझे मुझे नहीं लगता कि वो आएगा अगर आप मुझसे पूछे तो लेकिन क्या ये जो इशूद उठाय जा रहे हैं one nation one election इ है यनि प्रेसिडेंट और भारत का जो मसला है रास्पती का जो मसला है ऐसा जैसे कि हम ज्यादा भारत की हैं दूसरे लोग जो हैं इंडिया वाले वो विदेशी मूल के हैं या विदेशी दिमाग के हैं उनका मिजाजी इस तरह का है जी वो भारत को नहीं कुछते हम तो देखो भारत के लिए हैं तो क्या ये जो इशूस सामने लाए जा रहे हैं ये मोधी सरकार के लिए भाजपा के लिए क्या ये बहुत बड़ा एक का एजेंडा होगा या यह कहीं तो नहीं हो जाएगा आपको क्या लगता है इन लोगों के दो तीन जो डिफॉल्ट मेकैनिजम है वो यह है कि एक तो एंटी पाकिस्तान एंटी माइनॉरिटी कैमपेंड रहे एक हिंदू हिंदी हिंदुस्तान भारतियता उसमें वो एक दही की नदियां महादी हैं और आगे जाके हम यह करेंगे देखें जो यह लोग हैं यह या तो बहुत ही इतिहास की बात करते हैं या बहुत ही भविश्य की बात करते हैं जो वर्तमान का जो रियालिटी है उसके बारे में यह लोग जादा बात करते नहीं है कि हम लोग दो पांच साल में इंडिया जो है वर्ल की थर्ड लाजस्ट एकानोमी होगी है ना तो उससे क्या होता है कि जो अभी अभी का जो जो परिवेश है जो अभी की परिस्थिती है जो की बीचेपी के लिए मुश्किल है ला सकती है चाहे आप महंगाई देख लीजिए या बेरोज़ राणी वापस ले आएगे वे इनके अपने लोग बोल रहे हैं सुब्रमान ईयम स्वाबी देखें तो वो बोल रहे हैं वो इनके अपने लोग बोल रहे हैं कि वो पूरे नहीं तो एक इंडिया शाइनिंग टाइप का, फील गूड टाइप का, आप नेरेटिव प्रियेट कीजिए, क्योंकि बहुत जादा एंटी माइनॉरिटी, जो है, वो साथ-साथ चलता रहेगा, मुसल्मानों के खिलाफ जो चलता है, या जो हिंदी-हंदी-हंदुस्तान का, इनका नेरेटिव है, भारती का नेरेटिव है, वो भी साथ-साथ चलेगा, सब चूले एक साथ पकेंगे, लेकिन एक जो बड़ा नेरेटिव है, मुझे लगता है, वो यह है कि नई पार्लिमेंट बिल्डिंग, नया उतसार, नया जोश, हिंदुस्तान 2047 में विक्सित देश, परशकार, आदाब, सक्त्रियकार.